स्वागत है दोस्तों आप सभी का IELTS with Nirav चैनल पे। मेरा नाम है नीरव एंड आज ये वीडियो में मैं आपको डिटेल इंफॉर्मेशन देने वाला हूं मेरी नई English Grammar application के बारे में। हो सके तो वीडियो को अंत तक जरूर से देखें। दोस्तों जब आप एप्लीकेशन को ओपन करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है वो आपको मिलेगा। यहाँ पे ऊपर की ओर एक टॉगल बटन दिया गया हुआ है। वो टॉगल बटन आप अगर यूज करोगे तो आप ऑनलाइन एंड ऑफलाइन मोड में स्विच कर सकते हो। अगर आपके पास इंटरनेट कनेक्शन नहीं है तो आप ऑफलाइन मोड एक्सेस करके भी जो है वो एप्लीकेशन का यूज कर सकते हो, लेकिन ऑफलाइन मोड में फंक्शन जो है वो बहुत ही लिमिटेड है। जबकि जब आप जाओगे ऑनलाइन मोड में तो आपको बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे। बेसिकली ये एप्लीकेशन सिर्फ ग्रामर बुक के लिए नहीं है, चार तरीके से आप अपना English Grammar जो है वो इंप्रूव कर सकते हो। सबसे पहला जो ऑप्शन है वो है ग्रामर बुक, जो है ओल्डेस्ट मेथड। उसके बाद जो है वो है लिसनिंग, आप सुन के इंप्रूव कर सकते हो। उसके बाद है थ्रू पिक्चर्स एंड रीडिंग आप अपना ग्रामर इंप्रूव कर सकते हो। एंड लास्ट पार्ट जो है वो है वीडियो देख के भी आप इंग्लिश इंप्रूव कर सकते हो। क्विकली हम स्टार्ट करेंगे पहले सेक्शन से। अब यहाँ पे आपको जो बेसिकली है सबसे पहला ऑप्शन है वो है 30 डेज कोर्स। अब ये डेडिकेटेड है IELTS, PTE या फिर कॉम्पिटिटिव एग्जाम स्टूडेंट्स के लिए, जिसमें 30 डेज का कोर्स दिया गया है, जिसमें 30 डेज में आप अपना ग्रामर जो है वो इंप्रूव कर सकते हो। लेकिन इसमें सारी चीजें कवर नहीं होगी, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो सारे कवर हो जाएंगे, लेकिन सारे पॉइंट्स जो है वो कवर नहीं होंगे। अब इसके लिए आपको यहाँ पे स्विच करना पड़ेगा जो है 100% ग्रामर कोर्स। यहाँ पे आपको 99% सारे टॉपिक्स जो है वो मिल जाएंगे। और यहाँ पे एक और चीज जो है, यहाँ पे ऊपर दिया गया बटन आप यूज करके हिंदी में भी स्विच कर सकते हो। यहाँ पे 80% कोर्स जो है वो ड्यूअल लैंग्वेज में है, आपको दोनों लैंग्वेज में कोर्स मिलेगा 80%। कुछ सेक्शंस जो है वो कंप्लीटली इंग्लिश में रहेंगे, बाकी के 80% जो लेसन्स है वो ड्यूअल लैंग्वेज में अवेलेबल है। तो ये है कंप्लीट ग्रामर कोर्स क्विज के साथ। अगर आप कोई भी सेक्शन ओपन करोगे तो उसमें आपको क्विज का ऑप्शन मिलेगा, वहीं से आप क्विज जो है वो स्टार्ट कर सकते हो। अब उसके बाद जो है वो अल्फाबेट वाइज ग्रामर। अब यहाँ पे काफी सारे ऐसे टॉपिक्स मैंने मेंशन किए हैं जो आपको कहीं और नहीं मिलेंगे, जैसे कि से और टेल। अब दोनों में का यूज कहाँ पे होता है, प्रॉपर यूज कैसे कर सकते हो, ऐसे काफी सारे टॉपिक्स जो है वहां पे ऐड किए हुए हैं। उसी के बाद कॉमन ग्रामर डाउट्स भी यहाँ पे मैंने ऐड किए हुए हैं। अगर आप 80 परसेंट स्टूडेंट्स को इनमें से ही कॉमन डाउट्स जो है वो होते हैं। अगर आपको भी होगे तो यहाँ से आपके एक डाउट्स है वो क्लियर हो जाएँगे। अब उसके अलावा जो फीचर्स है वो है क्वीज, जहाँ पे रैंडम क्वेश्चन क्वीज रहेगी। अगर आप करेक्ट आंसर दोगे तो आप आगे बढ़ पाओगे, अगर गलत होगा तो नीचे आपको करेक्ट आंसर मिलेगा। अगर आप नेक्स्ट जाना चाहते हो तो नेक्स्ट भी जा सकते हो। तो ये हो गई बेसिक मेथड की बात। ये सिर्फ एक सेक्शन है एप्लीकेशन का। अब हम स्विच करेंगे दूसरे सेक्शन पे जो है लिसन एंड इंप्रूव। अब यहाँ पे लिसनिंग का आपको बहुत ही अच्छा मटेरियल मिलने वाला है। ऑडियो क्वालिटी जो है वो कहीं पे भी मैंने कॉम्प्रोमाइज नहीं की है। सबसे पहला है हंड्रेड कॉमन फ्रेजेस, उसके बाद 500 फ्रेजेस है जिसमें बेसिक टू एडवांस सारे फ्रेजेस जो है वो कवर हो जाते हैं। उसके बाद ऑडियो बुक्स मिलेगी आपको, उसके बाद आपको ऑडियो लेसन्स मिलेंगे, उसके बाद आप यहाँ पे लाइव बीबीसी रेडियो भी सुन सकते हो। अगर आप इंडिया में हो या फिर और कोई कंट्री में हो, नॉन इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में हो, आप सिर्फ एक क्लिक से काफी सारे जो बीबीसी रेडियो के स्टेशन है उनको सुन के अपना इंग्लिश इंप्रूव कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे 1000 इंग्लिश कॉन्वर्जेशंस को मैंने यहाँ पे ऐड किया गया है। अब यहाँ पे सोचिए आप 1000 कब खत्म करोगे, बहुत ही लेंथी कोर्स है। उसके अलावा रियल इंग्लिश कॉन्वर्जेशंस भी यहाँ पे है। उसके बाद ऑडियो कोर्स है जो ड्यूअल लैंग्वेज में है, तो आप ये भी सुन के अपना इंग्लिश इंप्रूव कर सकते हो। एंड ये यहाँ पे लास्ट में रहेगा लिसनिंग कॉम्प्रिहेंसिव मटेरियल, जिसमें आपको सुन के आंसर्स लिखने होते हैं। यहाँ पे भी आप अपना ग्रामर इंप्रूव कर पाओगे। तो ये जो सारे तरीके हैं वो लिसनिंग के हैं। अब कभी भी अगर आपको स्विच करना है रीडिंग पे, पिक्चर पे एंड वीडियो पे, तो ऊपर दिए गए तीन बटन से आप इजीली स्विच कर सकते हो। लेकिन ये सारे फीचर्स जो है वो आपको सिर्फ ऑनलाइन मोड में मिलेंगे। ऑफलाइन मोड में आपको बेसिक एक्सेस मिलेगा थर्टी डेज कोर्स का, complete grammar course and quiz का। अब हम बात करेंगे थर्ड सेक्शन के बारे में जो है पिक्चर एंड रीडिंग। अब यहाँ पे आप जो है फन पिक्चर से इंप्रूव कर सकते हो, जैसे कि पार्ट वन है, पार्ट टू में जाओगे तो दूसरी image, part three, part four, ये सारे सेक्शंस जो है वो ऑनलाइन सेक्शन है, तो आपको इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत पड़ेगी। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा हैवी इंटरनेट कनेक्शन चाहिए होगा। अगर आप थ्री जी या फोर जी यूज़ करते हो या फिर वाईफाई, तो इजीली आप ये सारी चीज़ों का एक्सेस कर पाओगे। और एक बार अगर आप डाउनलोड करते हो तो वो कैच में रहता है, तो दूसरी बार वो लोड नहीं होता है। तो ये चीज़ हो गई पिक्चर के बारे में। इसी तरह से यहाँ पे काफी सारी और चीजें मैंने मेंशन की हुई है जिसे भी आप पिक्चर थ्रू इंप्रूव कर सकते हो, जैसे कि using should and must in English. अगर आप ये सीखना चाहते हो तो पिक्चर थ्रू आप बहुत ही आसान तरीके से वो चीज सीख सकते हो। तो अगर यहाँ पे लास्ट सेक्शन जो है वो रीडिंग कॉम्प्रिहेंसिव टास्क है, तो यहाँ पे आप पढ़ के भी रीडिंग इंप्रूव कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पे ये पैराग्राफ दिया गया हुआ है, नीचे कुछ क्वेश्चंस है। यहाँ पे अगर आप यहाँ पे क्लिक करोगे, अगर आंसर सही होगा तो आपको करेक्ट आंसर मिलेगा। अगर नहीं होगा तो उसका कलर जो है वो चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे आप पढ़ के भी इंप्रूव कर सकते हो। यहाँ पे बेसिकली जितना आप पढ़ोगे उतना आपको ग्रामर के बारे में ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिलती रहेगी। तो ये हो गया थर्ड सेक्शन। अब हम बात करने वाले हैं लास्ट सेक्शन के बारे में, जो है वीडियो। अब यहाँ पे वीडियो में सिर्फ़ तीन सेक्शंस दिए गए हैं। सबसे पहला है बेसिक वीडियोस। अब ये जो है वो कार्टून वीडियोस है, उसके बाद जो है ऑडियो वीडियो बुक है। यहाँ पे मैं वीडियो इसलिए प्ले नहीं कर रहा हूँ, शायद से यूट्यूब पे कॉपीराइट स्ट्राइक मिल सकती है, लेकिन यहाँ पे वीडियो कोर्स भी अवेलेबल है। तो यहाँ पे आप इन चार तरीके से बहुत ही इजीली अपना ग्रामर इंप्रूव कर सकते हो। बस ये वीडियो में इतना ही। आशा रखता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक ज़रूर से करो, शेयर करो। ये एप्लीकेशन काफी सारे लोगों को English Grammar इंप्रूव करने में हेल्प कर सकती है। आपका शेयर जरूरतमंद तक पहुंचेगा तो वो भी एंड्रॉयड एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे। अब ये एप्लीकेशन आज रात को मैं पब्लिश करूंगा, उसके बाद वीडियो डिस्क्रिप्शन में कल सुबह मैं ये एप्लीकेशन की लिंक डालने वाला हूं। तो आज अगर आपने वीडियो देख लिया है तो कल यही वीडियो फिर से देखो और नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, वहीं से आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। प्लस मैं कम्युनिटी टैब में भी शेयर करूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, ऐसे वीडियोस देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करो IELTS विद नीरव चैनल को और साथ ही दबाओ बेल आइकन को ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करो। जल्दी एक फ्रेश कंटेंट के साथ आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।